सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के वीडियो में हम प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के बारे में बात करेंगे। किस प्रकार से विद्यार्थियों के फॉर्म अप्लाई करने हैं और किस प्रकार से प्रपत्र पाँच, प्रपत्र नौ और लाभार्थी योजनाओं के लिए विद्यार्थी की सूचना किस प्रकार से हमें अपडेट करनी है, तो इन सभी के लिए आज के वीडियो में बने रहिए। किस प्रकार से फॉर्म अप्लाई करना है, किन किन बातों का हमें ध्यान रखना है, वेरीफाई कैसे करना है और फॉर्म को लॉक कैसे करना है, ये सभी आज के वीडियो में हम जानेंगे। यदि आपने अभी तक मेरा चैनल Star Science सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें ताकि इसी प्रकार के वीडियो आप तक तुरंत पहुंच सके। तो छात्रवृत्ति के फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। इस बार हमारा ज़्यादा काम नहीं है, आ, कुछ चीज़ें हमें अपडेट करनी है और उसके बाद जब सब ग्रीन मार्क हो जाएंगे तो उनको हम अप्लाई कर सकते हैं। यदि विद्यार्थी के जन आधार में उसका खाता नहीं जुड़ा है तो उसको पहले आप जुड़वाइए, अन्यथा बैंक डिटेल वहाँ पे शो नहीं होगी। तो साथ ही साथ कुछ और अन्य जानकारी भी मैं साथ के साथ आपको देता रहूँगा, तो इस वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले हम चलेंगे सलाह दर्पण के होम पेज पर। नीचे कई सारे आइकन यहाँ पे चलते रहते हैं, इनमें हमें देखना है छात्रवृत्ति वाला, स्कॉलरशिप वाला जो टैब इसमें दिखाई देगा उस पर आपको क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे स्कॉलरशिप है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा यहाँ पे ध्यान रखना है, हमें स्कूल लॉगिन नहीं करना है, हमें यहाँ पे प्राइवेट स्कूल लॉगिन भी नहीं करना है, हमें इंचार्ज लॉगिन करना है। जो थर्ड ऑप्शन इसमें दे रखा है उसका हमें यूज करना है। यहाँ पे इस बॉक्स पे चेक करना है इस पर और इंचार्ज लॉगिन हमें कर लेना है। यदि आपने अभी तक इंचार्ज की मैपिंग नहीं कर रखी है तो हम सलाह दर्पण के स्कूल लॉगिन में जाएंगे, वहाँ पे कार्मिक टैब में वर्क इंचार्ज मैपिंग से मैपिंग कर लेंगे। मैपिंग किस प्रकार से करनी है ये भी इस वीडियो के आगे मैं बत, आपको बता दूंगा। और प्रपत्र पाँच, प्रपत्र नौ और लाभार्थी योजनाओं के लिए छात्र सूचना किस प्रकार से अपडेट करनी है यह भी आपको बता दूंगा। तो देखिए यहाँ पे और स्टाफ आईडी आपको डालनी है, उस स्टाफ की आईडी डालनी है जिसको आपने छात्रवृत्ति के लिए इंचार्ज सलाह दर्पण पर नियुक्त किया है। नीचे जाने के बाद यूज़र नेम है, यूज़र नेम में आपको स्कूल के एनआईसी कोड जो सलाह दर्पण आईडी है वो डालनी है। नीचे आपको पासवर्ड डालने हैं सलाह दर्पण के स्टाफ लॉगिन वाले, जिस भी स्टाफ को आपने वर्क इंचार्ज यहाँ पे नियुक्त किया है छात्रवृत्ति के लिए उसके पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। नीचे कैप्चा डलेगा और कैप्चा डालने के बाद नीचे यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में आपको इस प्रकार से सूचना यहाँ पे ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे तीन प्रकार के टैब ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे पहला है जो बीएसएफ के लिए है, बालिका शिक्षा फाउंडेशन की जो योजनाएं होती है, आपकी बेटी योजना है, और भी जो विकलांगों के लिए भी होती है, और भी कई सारी योजना इसमें दी हुई है। आप एक बार इसको ज़रूर विजिट करें, लेकिन ये यहाँ से ओपन नहीं होगी, इसके लिए आपको अलग से टैब में ओपन होगी। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि जो बालक बालिकाएं हैं विद्यालय के, वो जिस भी योजना के लिए पात्र है उनको उनका पूरा लाभ मिले। इसमें हमारा तो कुछ जाता नहीं है, लेकिन जिन बालक बालिकाओं को इसका लाभ मिलता है उनको बड़ी खुशी होती है और उनको इससे मोटिवेशन मिलता है। तो अधिक से अधिक जो पात्र छात्र छात्राएँ हैं उनको सभी प्रकार की योजनाओं का लाभ मिले, यह कोशिश हमारी रहनी चाहिए। और मैं कई प्रकार के वीडियो और भी बनाता रहता हूँ, जैसे इंस्पायर अवार्ड के लिए भी मैंने कई वीडियो बनाए हैं, एन एम एम एस के लिए भी वीडियो बनाए हैं, आपकी बेटी योजना के लिए बनाए हैं। तो कई प्रकार के वीडियो हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। दूसरा ऑप्शन इसमें राष्ट्रीय योजनाओं के लिए है। तो इसमें भी आपने शायद फॉर्म भरे होंगे, पहली क्लास में जब बालिकाएं एडमिशन लेती है तब से ही इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाते हैं। और कुल मिला के इक्यावन हज़ार रुपये की राशि राष्ट्रीय योजना के अंतर्गत मिलती है, कई सारी किस्तों में मिलती है। उसके लिए भी अलग से वीडियो मैंने बना रखा है। और आज हम इस ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, प्री पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के बारे में। तो इसके ऊपर हमें क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद में ये पेज ओपन होगा। यहाँ से आपको सेशन सेलेक्ट करना है 2000, और इसके बाद में यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप के लिए प्री मैट्रिक या पोस्ट मैट्रिक सेलेक्ट करना है। अभी प्री मैट्रिक के स्टार्ट हो चुके हैं तो प्री मैट्रिक हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, पहले जो लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं उनमें आपको चलना है स्टूडेंट एलिजिबिलिटी पे, यहाँ पे क्लिक करना है और इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे स्कीम सेलेक्ट करनी है और उसके बाद में आपको आपको क्लास सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे देखिए स्कीम से संबंधित कुछ रूल्स हैं, इनको आपको एक बार देख लेना है। वैसे तो आप सब लोग इनको जानते हो, फिर भी कोई विद्यार्थी जो पात्र है वो इससे वंचित ना रहे। तो कक्षा नौ और दस के एससी के स्टूडेंट के लिए है, बालक बालिकाओं सभी के लिए आधार ऑथेंटिकेशन होना चाहिए, जन आधार ऑथेंटिकेशन होना चाहिए, बैंक डिटेल फ्रॉम जन आधार, और यहाँ पे जन आधार में केवल स्टूडेंट का खाता ही होना चाहिए। यदि जन आधार में स्टूडेंट का खाता नहीं है तो उसको जल्दी से जुड़वा लीजिए। और इनकम ढाई लाख से कम होनी चाहिए और अंतिम कक्षा का रिजल्ट उत्तीर्ण होना चाहिए, ये इसकी पात्रता है। तो विद्यार्थी से संबंधित और भी सूचनाएं हमें अपडेट करनी है, वो साथ के साथ मैं आपको आगे बताता रहूँगा। इसके बाद में हमें यहाँ पे नीचे सौ स्टूडेंट है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए कई सारी विद्यार्थी से संबंधित चीज़ें यहाँ पे हैं और यहाँ पे जो क्रॉस मार्क आ रहे हैं वो सब चीज़ें आपको अपडेट करनी होगी। और यदि सारे टिक ग्रीन हो रहे हैं तो फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे पहला स्टूडेंट हम देखें तो यहाँ पे कास्ट इसके आ रही है, जेंडर आ रहा है, सब चीज़ें आ रही है। जन आधार ऑथेंटिकेशन इसके नहीं हो रहा है, तो जन आधार ऑथेंटिकेशन एक बार करना पड़ेगा, उसके बाद ये अप्लाई कर पाएगा।
सेकंड विद्यार्थी देखिए, थर्ड देखिए आप, यहाँ पे हमने जो कैटेगरी सेलेक्ट की है वो कौन सी करी है, एससी। तो जो एससी के स्टूडेंट है उनके सामने ही ये कास्ट वाले जो क्रॉस लग रहे हैं वो नहीं आएंगे, बाकी और कास्ट के जो विद्यार्थी हैं उनके सामने ये क्रॉस आएंगे। तो इससे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, जिस भी कैटेगरी को हम ओपन करेंगे उसके सामने कास्ट आ जाएगी। इसे नीचे चलते हैं थोड़ा तो और भी आपको ऑप्शन दिख जाएंगे। देखिए यहाँ पे देखिए दीपक रेगर छात्र एससी का है तो यहाँ पे कास्ट कैटेगरी इसकी आ रही है। जो ओबीसी के हैं इनकी कास्ट कैटेगरी यहाँ पे नहीं आ रही है क्योंकि हमने एससी सेलेक्ट करी है। तो इससे घबराने की आपको आवश्यकता नहीं है। ऊपर देखने पे और भी कई सारी चीज़ें यहाँ पे हैं, इनको सबको आपको जो क्रॉस आ रहे हैं उनको एक बार प्रपत्र पाँच, प्रपत्र नौ और लाभार्थी योजनाओं के लिए छात्र सूचना यानी जो विद्यार्थी टैब के अंतर्गत ये सारी सूचनाएं वहीं से आपको अपडेट करनी है। फैमिली इनकम भी आपको वहीं से अपडेट करनी है, रिजल्ट भी वहीं से अपडेट करना है। ये सब चीज़ें ग्रीन टिक होने के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। तो एक अप्लाई करके मैं आपको बताता हूँ और हम चलते हैं यहाँ पे दूसरा विकल्प है स्टूडेंट एलिजिबिलिटी के नीचे स्टेप फर्स्ट है। यहाँ पे देखिए स्टेप फर्स्ट अप्लाई और रिजेक्शन का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिया हुआ है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्कीम है, सेलेक्ट करनी है हमें स्कीम, और स्कीम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सौ स्टूडेंट पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए सौ स्टूडेंट के नीचे आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इनको थोड़ा ध्यान से आपको समझने की ज़रूरत है। एलिजिबल के लिए ये ऑप्शन है, फिर अप्लाई के लिए ये ऑप्शन है और रिजेक्टेड के लिए ये ऑप्शन है। यदि आप इस पर क्लिक रहने देते हो तो एलिजिबल स्टूडेंट ही नीचे दिखाई देंगे, और यदि आप अप्लाई के ऊपर टिक करते हो यहाँ पे तो अप्लाई जितने भी आपने कर दिए फॉर्म वो दिखाई देंगे, और रिजेक्टेड फॉर्म देखने हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा थर्ड वाले ऑप्शन पे। तो फिलहाल थोड़ा नीचे चलते हैं, फिर इन इन ऑप्शन के बारे में और अधिक हम जानेंगे। तो नीचे चलने के बाद यहाँ पे आपको क्लास दिखाई दे रही है। पहले देखिए क्लास नौ है, टोटल एलिजिबल स्टूडेंट पाँच, जिसमें से एक गर्ल और चार बॉयज है। अप्लाइड अभी तक कुछ भी नहीं है, और मैनुअल अप्लाइड भी अभी तक कुछ भी नहीं है, ऑटो अप्लाइड भी कुछ भी नहीं है, रिजेक्टेड भी कुछ भी नहीं है। तो हम यहाँ पे जो क्लास नाइन्थ लिखी है या क्लास टेंथ है जिसके भी आप अप्लाई करना चाहते हो उसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लास के ऊपर क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से नीचे स्टूडेंट की डिटेल ओपन हो जाएगी। हमें राइट साइड में चलना है और यहाँ पे देखिए अप्लाई और रिजेक्ट का ऑप्शन है। यदि विद्यार्थी किसी कारण से एलिजिबल नहीं है तो हमें यहाँ पे रिजेक्ट वाले ऑप्शन का यूज करना है, और यदि विद्यार्थी एलिजिबल है तो हमें अप्लाई पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर लेता हूँ।
अप्लाई पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज ओपन होता है और यहाँ पे विद्यार्थी से जुड़ी कई प्रकार की जानकारी है, इसको आप अच्छी तरह से देख लें। किसी भी प्रकार का मिसमैच होने पर पुनः प्रपत्र नौ, प्रपत्र पाँच और लाभार्थी योजनाओं के लिए छात्र सूचना वाले मॉड्यूल आपको अपडेट करने होंगे। यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार के वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सिद्ध होंगे। मैंडेटरी इन्फॉर्मेशन में विद्यार्थी से संबंधित और चीज़ें हैं, जैसे आधार नंबर है और यहाँ पे सब में ग्रीन टिक है तो विद्यार्थी के फॉर्म हम भर सकते हैं। यदि यहाँ पे ग्रीन टिक नहीं है, क्रॉस आ रहा है, तो विद्यार्थी का फॉर्म हम नहीं भर सकते। तो आधार, अब यहाँ पे सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि यदि केंद्रीय यदि केंद्र परिवर्तित योजना है तो उसके लिए जो विद्यार्थी का खाता है वो आधार से सीड होना चाहिए और वही खाता जन आधार में होना चाहिए। यानी विद्यार्थी को जब खाता खुलवाना है तो आधार कार्ड से खुलवाना होगा, आधार को उससे सीड करवाना होगा और उस खाता को अपने जन आधार में ऐड कराना होगा। ये फैमिली मुखिया के खाते में नहीं आती है केंद्रीय परिवर्तित योजना। तो ये समस्या आएगी अपने नाइन्थ और टेंथ में और इलेवेंथ ट्वेल्थ में। छः से आठ में परिवार के मुखिया के खाते में राशि आ जाती है तो वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। नौवीं से बारहवीं तक विद्यार्थियों के ये दिक्कत आएगी। तो पहले आप उनसे बोल दें कि आपको अपना खाता संख्या है उसमें आधार नंबर को सीड करवाना होगा और उसको जन आधार से जुड़ाना होगा। आधार इन्फॉर्मेशन यहाँ पे टिक मार्क आ रहा है ग्रीन, यानी सही है। नीचे जन आधार ये भी ग्रीन टिक आ रहा है। अकाउंट इन्फॉर्मेशन है ये भी ग्रीन टिक आ रहा है। नीचे चलेंगे, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट देखिए क्या क्या चाहिए। फैमिली इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, जन आधार सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए और आधार सर्टिफिकेट चाहिए। ये चीज़ें आपको चाहिए। और नीचे फैमिली इनकम है, ये भी अपडेट कर रखी है। क्लास लास्ट क्लास रिजल्ट है, पास है, स्कॉलर टाइप में डे स्कॉलर आ रहा है, सब चीज़ें आ रही है। तो नीचे आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है अप्लाई का। सब चीज़ें देखने के बाद नीचे यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। मैंने कई सारी चीज़ें आपको दिखाई नहीं क्योंकि आधार और मोबाइल नंबर आदि चीज़ें नहीं दिखा सकते। तो यहाँ पे अप्लाई पे हमें क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे लिखा आ रहा है अप्लाइड सक्सेसफुली। तो इस प्रकार से आपको अप्लाई करना होगा। तो ये विद्यार्थी अप्लाई होने के बाद यहाँ से हट जाएगा। फिर देखिए यहाँ से ऊपर एलिजिबल के साइड में अप्लाई का ऑप्शन है, तो जो फॉर्म हमने अप्लाई कर रखे हैं वो इस ऑप्शन से हम देख सकते हैं। जैसे क्लास नाइन्थ का हमें देखना है तो नाइन्थ पे क्लिक कर लेंगे।
ये देखिए, ये इस स्टूडेंट का फॉर्म हमने भरा था तो ये फॉर्म यहाँ पे आ गया है और यहाँ पे लिखा है days left for auto forward, दस दिन बाद में ये ऑटो फॉरवर्ड हो जाएगा। यहाँ पे वेरीफाइड डेट अभी वेरीफाई नहीं किया है, स्टेटस में अप्लाइड आ रहा है, अभी वेरीफाई नहीं किया है। यहाँ पे व्यू और डिलीट का ऑप्शन है, देखने के लिए व्यू करें और यदि इसको आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको डिलीट के द्वारा डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद हम दूसरे ऑप्शन में चलेंगे। यहाँ पे नंबर दो स्टेप है वेरीफाई का, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। वही यहाँ से आपको स्कीम सेलेक्ट करनी है और जो फॉर्म भरे हैं वो नीचे शो हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए नवी क्लास का एक फॉर्म भरा है तो यहाँ पे फॉर्म आ रहा है और ये उसका नाम आ रहा है। यहाँ से व्यू करेंगे और आगे जाने के बाद अप्लाइड डेट आ रही है और वेरीफाई डेट में अभी नो आ रहा है तो यहाँ पे चेक बॉक्स पे चेक करेंगे, इस चेक बॉक्स पे, और उसके बाद आगे वेरीफाई का ऑप्शन है, वेरीफाई स्टूडेंट, तो यहाँ से इसको हम वेरीफाई कर लेंगे। तो पहले यहाँ पे चेक कर लेंगे। अब यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर रहे हैं, वेरीफाई स्टूडेंट, तो यहाँ पे लिखा है स्कॉलरशिप एप्लीकेशन वेरीफाइड सक्सेसफुली का ये मैसेज आ जाएगा, यानी ये वेरीफाई भी हो चुका है। यदि आप इसको अनवेरीफाई करना चाहते हैं तो यहाँ से वापस अनवेरीफाई भी करना चाह कर सकते हैं, अनवेरीफाई भी कर सकते हैं। और बहुत सारे फॉर्मों को एक साथ आपको यदि वेरीफाई करना है तो यहाँ पे इस चेक बॉक्स पे चेक करना है और नीचे वेरीफाई एप्लीकेशन के माध्यम से उनको वेरीफाई कर लेना है। साथियों तीसरा ऑप्शन इसमें लॉक का है। लॉक में जितने भी फॉर्म भरे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे और यहाँ से आपको स्कॉलरशिप अमाउंट भी दिखाई देगी, वेरीफाई का स्टेटस दिखाई देगा और डिलीट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा और नीचे फाइनल लॉक का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिया जाएगा। तो यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हम जानते हैं कि कार्मिक टैब में जाके वर्क इंचार्ज मैपिंग किस प्रकार से हमें करनी है। तो यहाँ पे जो कार्मिक टैब है इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आपको वर्क इंचार्ज मैपिंग दिखाई देगा, जिसके ऊपर आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे वर्क इंचार्ज मैपिंग है, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको सेलेक्ट रोल करना है, जिसमें भी आपको जिसके लिए भी आपको इंचार्ज नियुक्त करना है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। जैसे राजश्री इंचार्ज है, सीईओ नोडल है, प्री मैट्रिक और पोस्ट मैट्रिक है, जिसके लिए भी आप इंचार्ज नियुक्त करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लें। नीचे स्टाफ के नाम आ जाएंगे, तो स्टाफ के नाम में से जिसको भी आपको सिलेक्ट करना है उसको सिलेक्ट करके नीचे एड पे क्लिक करना है, तो वो उसके लिए वर्क इंचार्ज मैपिंग हो जाएगा। जैसे छात्रवृत्ति के लिए आपको किसी एक्स आदमी को इंचार्ज नियुक्त करना है तो एक्स पे आपको क्लिक करना है और नीचे ऐड का जो बटन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है, तो वो उसके लिए इंचार्ज नियुक्त हो जाएगा। इसके बाद हम बात करें विद्यार्थी टैब के अंदर कौन कौन सी मॉड्यूल हमें अपडेट करने हैं, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे विद्यार्थी के ऊपर। सबसे पहले हम प्रपत्र पाँच अपडेट कर देंगे। जिस भी कक्षा के लिए आपको करना है वो सेशन सेलेक्ट करेंगे पहले, फिर यहाँ पे क्लास और उसके बाद में सेक्शन, नीचे सो पे क्लिक करेंगे। भी चीज़ आपको अपडेट करनी है, जैसे नेम है, मदर्स नेम है, फादर्स नेम है, स्टूडेंट का नाम है, कास्ट कैटेगरी है और जेंडर है, मोबाइल नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, ये चीज़ें यहाँ पे है। तो इनमें से किसी में भी आपको संशोधन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। और और चीज़ों के लिए आपको प्रपत्र नौ में जाना पड़ेगा, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। विद्यार्थी टैब में जाएंगे, यहाँ पे प्रपत्र नौ है, विद्यार्थी विस्तृत विद्यार्थी विवरण प्रविष्टि प्रपत्र नौ, तो इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से वही क्लास, सेक्शन और सेशन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में सो पे गो पे क्लिक करेंगे। यहाँ से विद्यार्थियों के नाम आ जाएंगे और जिस भी विद्यार्थी के लिए आपको डाटा अपडेट करना है उसके सामने जो एक्शन के नीचे रजिस्टर बटन है, इसके ऊपर रजिस्टर के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्या अपडेट करना है, एक तो यहाँ पे देखिए result of last class at the previous school, इसको आपको यहाँ पे पास करना है। यदि विद्यार्थी अनुत्तीर्ण अनुत्तीर्ण है तो अनुत्तीर्ण करना है, पास है तो पास करना है। ये चीज़ आपको अपडेट करनी है, दी, दी गई है, तो सभी चीज़ें आपको अपडेट करनी है। जो भी डाटा इसमें अपडेट नहीं है उसको आपको अपडेट करना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे चलेंगे तो यहाँ पे एक इनकम भी आएगी, जो इनकम भी आपको यहाँ से अपडेट कर देनी है। तो यहाँ से भी अपडेट कर देंगे। और भी कई सारे मॉड्यूल दूसरा भी है, उस पर भी आप जाके वहाँ से भी ये चीज़ें अपडेट करेंगे। और दूसरे मॉड्यूल भी है, वहाँ से भी आप इनकम अपडेट कर सकते हैं, उस पर भी चलते हैं। तो विद्यार्थी भी चलेंगे वापस, वो यह है लाभकारी योजनाओं के लिए अनिवार्य छात्र सूचना, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ भी वही आपको सिलेक्ट करना है, क्लास, यहाँ फिर सेक्शन है और सौ स्टूडेंट पे क्लिक करना है। यहाँ से कौन कौन सी चीज़ें आपको अपडेट करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एक तो P C T S card है जो राष्ट्रीय योजनाओं के लिए है, P C T S card number है वो आपको एंट्री करना है। बी पी एल के कार्ड की एंट्री करनी है और ये भी आपको केवल एक बार ही एंट्री करनी है। बी पी एल कार्ड भी कई जगह काम आता है, जैसे आपकी बेटी योजना में बी पी एल आवश्यक है तो उसकी एंट्री कर दोगे तो वो फॉर्म अपने आप आपकी बेटी योजनाओं के लिए वहाँ पे उसका नाम दिख जाएगा। एनुअल फैमिली इनकम है जो यहाँ से आपको अपडेट करनी है, प्रपत्र नौ में भी है, वहाँ से भी अपडेट करनी है। ई वी एस या ई डब्ल्यू एस कार्ड है उसकी एंट्री यहाँ से करनी है। क्लीनिंग ऑक्यूपेशन यानी सफाई सफाई से जुड़े जो कार्य करते हैं उनके यहाँ से एंट्री करनी है। C W S N category की जो है उसको यहाँ से अपडेट करना है। और जो ओ बी सी वर्ग है, ओ बी सी के लिए जो कैटेगरी है वो सोलह प्रकार के जो पात्रता की जो निर्धारित की गई है, बी पी एल के बच्चे हैं कुछ ऐसे निर्धारित की गई है, सोलह कैटेगरी है, तो उनमें से यदि विद्यार्थी कोई है तो यहाँ से एंट्री करनी है। एक्स सर्विसमैन की कैटेगरी यहाँ से है। ऑर्फेन और सिंगल पेरेंट की एंट्री यहाँ से करनी है, यानी जो अनाथ है या जिनके मम्मी या पापा दोनों में से एक नहीं है तो उसकी एंट्री यहाँ से करनी है। ट्राइब्स के लिए यहाँ से कैटेगरी आपको करनी है। तो ये सभी चीज़ें आपको अपडेट करनी होगी, तब जाके विद्यार्थियों के सारे टिक वहाँ पे ग्रीन टिक आएंगे।
तो आज के वीडियो में विद्यार्थियों, साथियों, बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद आप सभी को।